मुझे नहीं लगता कि इंडियन कल्चर में जो बहुत सारे स्कूल्स हैं, जो बहुत सारे के मेजॉरिटी स्कूल्स हैं, वो इन सारी चीज़ों को नहीं सिखाते। स्कूल के अंदर जैसे ही फर्स्ट क्लास के अंदर बच्चा है उसको टेबल सिखाए, ए बी सी डी सिखाई। japan के अंदर क्लास फर्स्ट सेकंड थर्ड तक बच्चों को कोई भी एग्जाम्स नहीं देने पड़ते और इवन बुक्स भी कैरी नहीं करनी पड़ती। वो स्कूल आते हैं, मस्ती करते हैं, डांस करते हैं। japan के अंदर अगर कोई बच्चा फेल भी होता है तो ऐसा नहीं है कि उसको रिपीट करना पड़ेगा या दोबारा से उसको बिल्कुल पढ़ाई करनी पड़ेगी। japan के अंदर उसको आगे प्रमोट कर दिया जाता है। टेस्ट कोर्स को हाई स्कूल से पहले ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती। आप सभी लोगों ने कहावत के बारे में तो सुना ही होगा कि बचपन में जो बच्चे होते हैं वो कच्ची मिट्टी के समान होते हैं, यानी कि बचपन में जो आप बच्चों को जैसा ढालना चाहते हैं बच्चे आगे चलकर भी वैसे ही ढल जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक ऐसी कंट्री के बारे में बताना चाहूँगा जिसके education system में शुरुआती के कुछ वर्षों तक बच्चों को पढ़ाया ही नहीं जाता। अब आप सोच रहे होंगे कि पढ़ाया नहीं जाता तो बच्चों को कराया क्या जाता है। इस education system में शुरुआती वर्षों में बच्चों को मॉरल वैल्यूज़ और डिसिप्लिन के बारे में सिखाया जाता है। ये बच्चे शुरू से ही अपने स्कूल, अपने क्लासरूम और अपने प्लेग्राउंड को खुद ही साफ करते हैं और बहुत सारे ऐसे स्कूल्स भी देखने को मिले हैं जहाँ पे टॉयलेट्स भी बच्चे खुद ही क्लीन करते हैं। अगर मैं आप लोग से पूछूं कि आज एक दिन के लिए आपकी मेड या आपके घर में जो भी हेल्पर है वो काम पर नहीं आता तो आप कितना ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। वहीं इस कंट्री के जो बच्चे हैं इन सारी चीज़ों को बचपन से सीखते हुए आ रहे हैं और जब वो बड़े होते हैं तो ये सारी चीज़ें उनकी हैबिट बन जाती है, जिसके बाद से वो कहीं पे भी जाते हैं, चाहे वो स्कूल हो या यूनिवर्सिटी हो, चाहे उनका खुद का घर क्यों ना हो, इन सारी चीज़ों को वो खुद से ही मैनेज करते हैं। और इस कंट्री का नाम है japan. आप सभी को पता होगा japan अपनी टेक्नोलॉजी, अपने काम और पीस के लिए हमेशा शुरू से ही सबसे आगे रही है। हम लोग काफ़ी बार सुनते हैं कि जो बुलेट ट्रेन है वो japan के अंदर सबसे फास्ट है और हम ये भी देखने को मिलता है कई वीडियोस के अंदर कि japan के अंदर ज़रा सा भी जो बुलेट ट्रेन है वो लेट नहीं होती। मतलब ये दर्शाती है जो japan है वो डिसिप्लिन को बहुत ज़्यादा फॉलो करता है। सिर्फ यही नहीं, बच्चों के अंदर भी यही सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो आज की इस वीडियो में japan के education system को समझने की कोशिश करते हैं। Japan six plus three plus three plus four के करिकुलम को फॉलो करता है, यानी कि six years of elementary education, three years of junior high school, three years of high school और जो बाकी के चार साल बचते हैं वो यूनिवर्सिटी और कॉलेज को दिए जाते हैं। japan का कहना है कि उनकी कंट्री के अंदर एलिमेंट्री education और जो जूनियर हाई स्कूल है वो कंप्लीटली फ्री है और प्लस मैंडेटरी है। प्लस अगर वो japan के किसी पब्लिक स्कूल में पढ़ते हैं, मतलब कि जो गवर्नमेंट ओन्ड स्कूल में पढ़ते हैं, तो वहाँ पे जो education है क्लास वन टू नाइन वो कम्प्लीटली फ्री है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि जो गवर्नमेंट स्कूल्स की हालात वैसे ही होंगे जो आपको दूसरी कंट्रीज़ में देखने को मिलते हैं। अगर मैं भारत का एग्जाम्पल आप लोग को लेके चलूँ कि आज भारत के अंदर हर कोई चाहता है कि उनके जो बच्चे हैं वो प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ें, ना कि गवर्नमेंट ओन्ड स्कूल्स में पढ़ें, क्योंकि रीज़न ये निकल के आता है जो गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं उनका इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अप टू the mark नहीं है, टीचर की जो क्वालिटी है वो इतनी अच्छी नहीं है। और अगर हम बाकी चीज़ों की बात करें, जो करिकुलम है जो ये यूपी बोर्ड फॉलो करते हैं और जो प्राइवेट स्कूल्स हैं मोस्टली वो C B S E, I C S E follow करते हैं, तो जिसकी वजह से हर कोई चाहता है कि मैं भी इंग्लिश बोल पाऊँ और एक प्राइवेट स्कूल को ज्वाइन करूँ, लेकिन japan के अंदर इन सारी चीज़ों बिल्कुल ऑपोजिट है। japan के अंदर शुरू से ही यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स के मामले में जो गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं वो प्राइवेट के कंपैरेटिवली ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। पूरे japan के अंदर एक ही करिकुलम को फॉलो करा जाता है, यानी कि japan के अंदर आपको ये देखने को नहीं मिलेगा कि C B S E board अलग है, आई सी एस ई बोर्ड अलग है, आई बी बोर्ड अलग है, यू पी बोर्ड अलग है, ऐसा कुछ भी नहीं है। पूरे japan कंट्री के अंदर एक ही करिकुलम फॉलो होता है कि मतलब कोई भी बच्चा किसी भी सिटी के अंदर कुछ भी पढ़ रहा होगा, वही सेम education दूसरे स्टूडेंट को ही दी जा रही होगी। मतलब कोई भी करिकुलम में चेंज देखने को नहीं मिलता, जो कि एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है japan की इतनी स्ट्रॉन्ग education system के पीछे। japan का जो करिकुलम है वो उसके Ministry of Education, Culture, Sports, Science and Technology, यानी कि जिसको आप एम ई एक्स टी भी कहते हैं, उसके नाम से कहा जाता है। मतलब japan के अंदर जो करिकुलम है वो उनकी M E X T body संभालती है। आप japan के education system को ब्रेक करने की कोशिश करते हैं। japan के अंदर जो किंडरगार्टन education है, जिसको जापानीज लैंग्वेज में योशियन भी कहा जाता है, वो मैंडेटरी नहीं है। japan के अंदर क्लास फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तक बच्चों को कोई भी एग्जाम्स नहीं देने पड़ते और इवन बुक्स भी कैरी नहीं करनी पड़ती। वो स्कूल आते हैं, मस्ती करते हैं, डांस करते हैं, जापानीज़ लैंग्वेज को सीखते हैं, उनके नेशनल एंथम को सीखते हैं और स्पेशली सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ वो वहाँ पे सीखते हैं वो सीखते हैं डिसिप्लिन। डिसिप्लिन के साथ साथ अगर वो कोई भी गंदगी कर रहे हैं या खाना इधर उधर गिर गया कुछ भी, तो उनको वहाँ पे सिखाया जाता है कि कैसे अपनी जगह को, अपने क्लासरूम को कैसे क्लीन रखना है, और वो खुद से साफ़ करते हैं। अगर आप वीडियो के अंदर देख रहे होंगे, ये ऐसा नहीं है कि japan के पब्लिक स्कूल्स में ही सिखाया जाता है। japan के अंदर जितने भी सारे स्कूल्स हैं, चाहे वो प्राइवेट हों या पब्लिक, सब लोग इसी सारी चीज़ों को फॉलो करते हैं और ये गवर्नमेंट फोर्स नहीं करती क्योंकि ये डिसिप्लिन का ही पार्ट है। japan के अंदर आप अपने नॉर्मल शूज़ जो आप घर से पहन के आते हैं वो स्कूल के अंदर एंटर पहन के नहीं कर सकते। वहाँ पे आपको हर स्कूल के बाहर एक लॉकर देखने को मिलेगा गेट के अंदर ही, जिसमें आप अपने जो शूज़ हैं जो नॉर्मल जिसमें डर्ट होगी जब आप बाहर से आ रहे हैं, उसको वहाँ पे चेंज करेंगे, उसके बाद स्कूल के शूज़ को वियर करेंगे, तभी आप एंटर हो सकते हैं। स्कूल्स हैं वो खुद लंच बॉक्सेस को प्रोवाइड करते हैं बच्चों को, और अगर कोई भी स्कूल के अंदर लंच बॉक्सेस प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है वो स्कूल, तो वो किसी भी एक प्रोफेशनल बॉडी से उनका एक टाई अप होता है जो उनके लिए वो मील तैयार करती है जो सारे बच्चों को एक जैसी दी जाती है। मतलब कोई भी japan के अंदर डिस्क्रिमिनेशन देखने को नहीं मिलता। japan के अंदर वो कोशिश करते हैं वो वो मील रखें जिनसे बच्चों की प्रोडक्टिविटी इंप्रूव हो, और वो हर वो न्यूट्रिशनल वैल्यू वाला फूड रखते हैं जो बच्चों के लिए उस टाइम पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे कोई भी अपना चिप्स हो गया, पैकेट्स हो गए, चॉकलेट, ये सारी चीज़ें कुछ भी कैरी नहीं करते। उनको एक साथ रिसेस होता है, एक साथ लंच प्रोवाइड करा जाता है स्कूल के द्वारा, और हर लंच मील में आपको एक चीज़ सबसे कॉमन देखने को मिलेगी, that is milk. Her lunch मील में बच्चों को वहाँ पे मिल्क भी दिया जाता है। और सबसे अच्छी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि बच्चे खुद एक वॉलंटियर करते हैं, मतलब जब सर्व करने की बात आती है, जब ये लंच प्रोवाइड करा जाता है, तो बच्चे खुद एक दूसरे को सर्व भी करते हैं। मतलब ये ड्यूटी भी बच्चे खुद से फॉलो कर रहे हैं। japan के अंदर एक और चीज़ बहुत अच्छी देखने को मिलती है, japan के अंदर टेस्ट कोर्स को हाई स्कूल से पहले ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती।
मतलब japan के अंदर अगर कोई बच्चा फेल भी होता है तो ऐसा नहीं है कि उसको रिपीट करना पड़ेगा या दोबारा से उसको बिल्कुल पढ़ाई करनी पड़ेगी। japan के अंदर उसको आगे प्रमोट कर दिया जाता है। उनका कहना है कि वो आगे प्रमोट करके उन बच्चों को एक्स्ट्रा टाइम दे के वो सारी चीज़ों को कवर करा देंगे। इसलिए जो japan के अंदर स्कूल्स की अटेंडेंस देखने को मिलती है वो लगभग निन्यानवे परसेंट देखने को मिलती है। अब चलते हैं जूनियर हाई स्कूल पे, जो कि क्लास सेवन से लेकर क्लास नाइन तक देखने को मिलता है और यहाँ पे जो एकेडमिक्स का लेवल है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। और japan का ये भी कहना है कि मैंने आप लोग को बताया था कि elementary education के साथ साथ जूनियर हाई स्कूल भी मैंडेटरी है। मतलब यहाँ पे आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है कि आप पढ़ना नहीं चाहते, आपको पढ़ना पड़ेगा ही। यहाँ पे स्ट्रिक्टनेस लेवल थोड़ा सा बढ़ जाता है क्योंकि अब बच्चों को यहाँ पर स्कूल यूनिफॉर्म्स पहनने को मिलती हैं। मतलब elementary education में बच्चे चाहें तो अपने घर के कपड़े पहन के आ सकते हैं, वो फ्रीली मूव कर सकते हैं क्योंकि वो लोग इधर से उधर थोड़ा बहुत खाना वाना फेंकते हैं, रोज़ कपड़े जो हैं गंदे हो जाते हैं। लेकिन क्लास सेवन से नाइन तक जो बच्चे हैं वो समझदार हो जाते हैं, थोड़े बड़े हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे आ जाती है school uniform. High school education मैंने आप लोग को बताया था मैंडेटरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, क्योंकि जो मैंडेटरी education थी वो जूनियर हाई स्कूल तक थी। लेकिन निन्यानवे परसेंट बच्चे जो होते हैं वो हाई स्कूल को ऑप्ट करते हैं। मतलब कि वो ऑप्शनल होने के बावजूद भी ऐसा नहीं होता कि वो अपनी पढ़ाई छोड़ देते हैं। निन्यानवे परसेंट बच्चे हाई स्कूल तक आगे देखने को मिलते हैं। हाई स्कूल जो है वो japan के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है, क्योंकि बच्चों का एक कोट है, मतलब एक बच्चों का कहना है कि अगर हाई स्कूल में बहुत ज़्यादा मेहनत कर ली तो उन्हें यूनिवर्सिटी में या किसी भी कॉलेज में रिलैक्स देखने को मिलेगा। यानी कि आप समझ पा रहे हैं कि japan के अंदर भी आफ्टर स्कूल, मतलब कि क्लास ट्वेल्थ के बाद कंपटीशन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए या अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए बहुत ज़्यादा रहता है। तो इसलिए बच्चे हाई स्कूल में बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, मतलब वो दिन दिन भर सिर्फ पढ़ते ही रहते हैं। और साथ में वो एक और education की तरफ भी मूव करते हैं जो भारत के अंदर जिसे हम कोचिंग क्लासेस का नाम भी देते हैं, जिसे japan के अंदर शेडो education कहा जाता है। शेडो education का मतलब क्या हो गया कि जो आप एक फॉर्मल education अपने स्कूल से गेन कर रहे हैं उसके बावजूद भी बच्चे आफ्टर स्कूल भी क्लासेस को ज्वाइन करते हैं, जिसको japan के अंदर हम शेडो education का भी नाम देते हैं। शेडो education japan में थ्री पार्ट्स में देखने को मिलती है। फर्स्ट पार्ट को हम मोगी शिकैन बोलते हैं, सेकंड पार्ट को हम जुकू बोलते हैं और थर्ड पार्ट को हम रोनिन बोलते हैं। मोगी शिकन का मतलब ये है कि अगर आपके स्कोर्स अच्छे नहीं आए हाई स्कूल के अंदर तो आप आफ्टर स्कूल क्लासेस में बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं, मतलब बेसिकली जो आपको अपने एग्जाम टेस्ट पेपर्स प्रोवाइड करते हैं, जो कि जिनका जो लेवल होता है वो यूनिवर्सिटी लेवल से ऊपर देखने को मिलता है या ऑलमोस्ट इक्वल देखने को मिलता है, जिससे ये डिसाइड हो जाता है कि उनके स्कोर्स के बाद कि आपका जो यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन है क्या वो हो पाएगा नहीं हो पाएगा। मतलब japan के अंदर ऐसे इंस्टीट्यूशंस भी हैं जो आपको जज कर सकते हैं, तो उनको हम मोगी शिकैन कहते हैं। उसके बाद आपको जुकू में देखने को मिलता है जो कि सबसे ज़्यादा फेमस है। जुकू का मतलब japan के अंदर होता है कि एक्स्ट्रा क्लासेस, बेसिकली जो हम भारत के अंदर सिंपल कोचिंग क्लासेस या कोटा का नाम देते हैं वो japan के अंदर जुकू बोला जाता है, जहां पर जो बच्चे हैं वो प्रॉपर एक इंस्टीट्यूट्स में जाते हैं, थोड़ी फ़ी का जो लेवल होता है वो थोड़ा सा हाई होता है, जहाँ पे आप टीचर देखने को मिलता है जो आपको गाइड करता है, पर्सनल गाइडेंस देखने को मिलती है। आप दिन भर वहाँ पे अपने education को और ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हो, स्कूल्स को इम्प्रूव कर सकते हो। इसका बस सबसे मेन फोकस यही है कि बच्चों को जैसे ना तैसे करके यूनिवर्सिटी एग्जाम्स को फटाफट क्रैक करवाना। थर्ड देखने को मिलता है रॉनिन। रॉनिन का मतलब क्या होता है, अगर आपके हाई स्कूल में जो मार्क्स हैं वो कम आए हैं और आप एक यूनिवर्सिटी education के लिए एलिजिबल नहीं हो पा रहे, या कोई आपको जूनियर कॉलेजेस मिल रहे हैं लेकिन आप एक यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, क्योंकि japan के अंदर यूनिवर्सिटी का मतलब होता है कि सबसे टॉप नॉच, और japan के अंदर जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हैं उनको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, जिसमें से आपकी Tokyo university, Osaka university, Kyoto university, ये सबसे इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो रॉनिन के अंदर बच्चे करते क्या हैं, वो अपने आप के लिए एक सेल्फ टाइम देते हैं, जिसको हम सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन भी देते हैं। मतलब कि हाई स्कूल के बाद बच्चा अपना खुद अकेले बैठता है, चाहे वो घर पे बैठ रहा है या कोई छोटा मोटा एक लाइब्रेरी ज्वाइन कर ली, जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ यूनिवर्सिटी के एग्जाम्स के लिए सेल्फ प्रैक्टिस करना शुरू करता है। मतलब वहाँ पे उसे किसी गाइडेंस के लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स को ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे स्टूडेंट्स को रॉनिन कहा जाता है। और japan के अंदर ये तक प्रूव कर दिया गया है कि जो छियासी परसेंट स्टूडेंट्स हैं, मतलब जिनके मार्क्स कम आए हैं, वो कम से कम इन तीन में से, मतलब कि मोगी शिकन, जुकू और जो आपका रॉनिन हो गया, इसमें से एक education को ऑप्ट करते ही करते हैं। आप japan की नेगेटिव साइड की भी बात कर लेते हैं। जैसे japan के अंदर education इंपॉर्टेंट है, वैसे उसी तरीके से बच्चों के ऊपर जो स्ट्रेस लेवल है japan के अंदर वो भी काफ़ी समय से बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो japan के अंदर पीयर प्रेशर होता है education को लेके वो काफ़ी ज़्यादा है। फैमिली भी चाहती है कि हमारा बच्चा education के मामले में सबसे आगे हो, स्कूल भी यही चीज़ चाहता है, जो आपके कोचिंग क्लासेस हैं उनका भी यही सारा फोकस रहता है। मतलब japan के अंदर एक एक सिंगल एग्जामिनेशन, जिसको हम यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन कह रहे हैं, उस चीज़ को लेके इतना ज़्यादा प्रेशर बच्चों के ऊपर देखने को मिलता है कि जो उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो बहुत लंबे समय तक देखने को मिलते हैं। जहां बच्चों को बहुत ही यंग एज के अंदर नर्वस ब्रेकडाउन या कोई भी दिमाग की बीमारी हो जाना या अचानक से स्ट्रेस लेवल हो जाना या डिप्रेशन हो जाना, बहुत सारी चीज़ें japan के अंदर फ्रीक्वेंट बेसिस पे देखने को मिली हैं, क्योंकि जो japan के अंदर जो education का जो स्ट्रेस लेवल है यूनिवर्सिटीज़ को लेकर स्पेशली वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। दूसरा सबसे बड़ा जो नेगेटिव japan के अंदर देखने को मिल रहा है वो मिल रहा है क्रैम स्कूलिंग का बढ़ना। क्रैम स्कूलिंग का मतलब आप समझ रहे हैं कि फॉर्मल education के साथ साथ आप एक सपोर्ट education भी साथ में चाहते हैं अपने वही यूनिवर्सिटीज़ के एग्जाम्स को क्रैक करना, या सीधी सी बात कह सकते हैं क्रैम स्कूलिंग का मतलब एजुकेशनल, मतलब कि कोचिंग क्लासेस की बात कर रहे हैं। और स्पेशली अगर क्रैम education की बात करूं तो मैं बात कर रहा हूं जुकू की। जो japan के अंदर जुकू क्लासेस हैं वो जूनियर हाई स्कूल से लेकर सीनियर हाई स्कूल तक, मतलब कि जो class six seventh eighth nine के भी बच्चे हैं वो जुकू को ज्वाइन कर ले रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि हायर education के लिए वो अभी से अगर प्रिपरेशन करके चलेंगे तो हो सकता है कि उनके मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छे आएंगे।
लेकिन ये जो कॉन्सेप्ट है वो japan के अंदर अब बहुत फ्रीक्वेंट तेज़ी से बढ़ रहा है। मतलब जिस तरीके से फॉर्मल education japan के अंदर फेमस है, उस तरीके से अब ये जुकू भी फेमस होता जा रहा है। और जुकू की जो कॉस्टिंग है मैं आप लोग को बता दूं, सिक्स लाख से लेकर one point five million yen तक के जुकू क्लासेस की जो एक्सपेंसेस है वो देखने को मिलते हैं, जो कि एक नॉर्मल क्लास फैमिली के लिए japan के अंदर स्लाइटली एक्सपेंसिव है। लेकिन उसके बावजूद भी जो japan के education की रिजल्ट रैंकिंग है उन सारी चीज़ों पे japan को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप बाकी कंट्री से कंपैरिजन करेंगे तो japan की जो रैंकिंग है वो आपको हमेशा से ही ज़्यादा देखने को मिलेगी। वहीं अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो इंडिया और japan में आज भी education system की जो रैंकिंग है उसमें काफ़ी फ़र्क है। हालांकि ठीक है, हर किसी education system में फ्लॉज भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं। तो यहाँ पॉजिटिव क्या अच्छा लगा, elementary education concept बहुत अच्छा है, जहाँ पे आप अपने कल्चर के बारे में सिखा रहे हैं, बच्चों को मॉरल वैल्यूज़ सिखा रहे हैं। क्योंकि आज के टाइम में ये देखने को मिलता है, मतलब भारत के अंदर भी, कि पंखे तोड़े जा रहे हैं, शीशे तोड़े जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें, क्योंकि उनको शुरू से ये जो मॉरल वैल्यूज़ हैं ये डेवलप नहीं करी गई स्कूल के अंदर। स्कूल के अंदर जैसे ही फर्स्ट क्लास के अंदर बच्चा है उसको टेबल सिखाए, ए बी सी डी सिखाई, आ, उसको एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए, उसके ऊपर प्रेशर डाल दिए बचपन से ही, फिर उसको पता चला बचपन से ही कि क्लास में फर्स्ट आना है, सेकंड आना है, ये सारी चीज़ें, तो उसको वो मौका ही नहीं दिया गया। मतलब वेस्टर्न कल्चर के अंदर या इंडियन कल्चर की बात करूँ कि मॉरल वैल्यूज़ नाम की क्या चीज़ होती है, कैसे टीचर को हर बार रिस्पेक्ट देनी है, या कोई भी रास्ते में अगर कोई इंसान मिल रहा है आप उनसे बात करें उनको कैसे रिस्पेक्ट देनी है, फैमिली को कैसे रिस्पेक्ट देनी है, ये सब शायद मुझे नहीं लगता कि इंडियन कल्चर में जो बहुत सारे स्कूल्स हैं, जो बहुत सारे के मेजॉरिटी स्कूल्स हैं, वो इन सारी चीज़ों को नहीं सिखाते। वहीं अगर मैं हाई स्कूल कॉन्सेप्ट्स की बात करूँ, ये क्रैम स्कूलिंग की बात करूँ, और जो यूनिवर्सिटीज़ के लिए जो एक्सट्रीम प्रेशर है वो थोड़ा सा कंपैरेटिवली नेगेटिव फ्लॉ मैं कह सकता हूँ japan का। वहीं अगर हम इंडिया में बात करें तो बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भी हैं जो बहुत अच्छी education प्रोवाइड कर रही हैं, at the same time students को भी अच्छे सैलरी पैकेजेस मिल रहे हैं। तो इतना पीयर प्रेशर कंपैरेटिवली नहीं है जितना japan के अंदर है। तो एक मैं नेगेटिव फ्लॉ भी कह सकता हूँ, लेकिन जो एलिमेंट्री वाला फ्लॉ मतलब जो पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब उसका जो बर्डन है जिसकी वजह से शायद हो सकता है कि जो japan की रैंकिंग education के मामले में वो बाकी कंट्रीज़ के मुकाबले इसीलिए ही ज़्यादा है। So that's it for this video. तो आप लोग के क्या व्यूज़ हैं इस चीज़ को लेकर, please do let me know in the comments की हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को इन सारी चीज़ों में क्या चेंजेस करने चाहिए न्यू education पॉलिसी में, जो आ, मतलब चाहे किसी और कंट्री से इंस्पायर्ड क्यों ना हो या कुछ भी, मतलब जो आपको चेंजेस लगते हैं, तो please do share in the comments. So that's it for this video. अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो please don't forget to like and subscribe this channel, क्योंकि इससे काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। जय हिंद, जय भारत।